तो पहले ये था एक नॉर्मल grid layout, उसके बाद मैंने सोचा एक स्टेप आगे बढ़ते हैं और ग्रिड के साथ साथ आपको कुछ और कूल चीज़ें सिखाते हैं। तो ये है एक ट्रांजिशन एनिमेशन जिसके अंदर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर रात से दिन हो जा रहा है, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे रैन सवेरा। तो आज हम देखेंगे कैसे ग्रिड की हेल्प से आप लोग ऐसा एक लेआउट बना सकते हैं और साथ में इस टाइप की कूल ट्रांजिशन कैसे बना सकते हैं अपनी वेबसाइट के अंदर। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि this is our playlist जिसके ऊपर हमारी डेली ही वीडियो आ रही होती है, तो जाके इसको Bookmark कर लेना है और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सो that आप लोग कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना कर दो। तो सबसे पहले तो देख लेते हैं कि इस लेआउट के अंदर हमारे पास क्या क्या है। तो यहाँ पर हमारे पास एक ये बड़ा सा कंटेनर है, इस कंटेनर को हम बनाएंगे एक फ्लैक्स बॉक्स जिसके अंदर लेफ्ट में ये कुछ कंटेंट रहेगा और राइट साइड में ये हमारी एक गैलरी रहेगी। इस गैलरी के अंदर उसके बाद बहुत सारे ग्रिड आइटम्स हैं। ग्रिड को हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं लास्ट वीडियो के अंदर, तो अगर आप लोगों को ग्रिड नहीं पता है तो वो वीडियो आपको दिख रही होगी यहाँ पे, वो जाके आपको ज़रूर देख लेनी है। उसके बाद ही इस वीडियो को देखना सो that आपको ग्रिड अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ आइटम्स के पास दो रोज़ हैं, किसी के पास दो कॉलम्स हैं, तो बेसिकली ये स्पैन हो रखे हैं अलग अलग रोज़ और अलग अलग कॉलम्स के अंदर। तो अब हम जरा अपने कोड एडिटर के अंदर आते हैं और देखते हैं ये कैसे बनने वाला है। इसके लिए मैंने एक फोल्डर बना लिया है, this is our grid portfolio, जिसके अंदर हमारे पास एक index dot H T M L है and then style dot C S S है। इसको हमने कनेक्ट भी कर लिया इस तरीके से। इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कंटेनर लेआउट बनाएंगे जो कि इन सब चीज़ों को कंटेन करने वाला है। तो this is the big green background जो आप देख रहे थे पीछे। उसके बाद हमारे पास इसके अंदर दो चीज़ें होंगी। पहला होगा हमारा लेफ्ट के अंदर टेक्स्ट वाला पार्ट, और लेफ्ट के टेक्स्ट के बाद हमारे पास होगा एक गैलरी वाला पार्ट। सबसे पहले लेफ्ट टेक्स्ट को बना लेते हैं हम। तो इसके अंदर हमारे पास ज़्यादा कुछ नहीं, बस एक एच टू होगा जिसके अंदर कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है माई पोर्टफोलियो, और साथ में एक पैराग्राफ है दिस इज़ अ कोट, और ये मैंने पता नहीं कहाँ से उठाया, but this is a quote, ये मैंने खुद नहीं लिखा। इसके साथ ही हमको कुछ क्लासेस भी देते हैं, जैसे इसको हम दे देंगे हेडिंग और इसको दे देंगे हम सब हेडिंग इनको स्टाइल करने के लिए। इसके बाद हम बनाएंगे अपनी गैलरी जिसके अंदर हमारे पास काफ़ी सारे बॉक्सेस होने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर टोटल सात बॉक्स बनाने वाला हूँ, क्योंकि अगर आप यहाँ पर गिनोगे तो हमारे पास टोटल सात हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये सात बॉक्सेस हैं। इसके लिए हमारे पास ये सात बॉक्स तैयार हो गए हैं। इसके साथ ही मैं यहाँ पर कुछ स्टाइलिंग भी दे रहा हूँ इनको, जिससे कि मैं यहाँ पर ये इमेज डाल पाऊँगा, ठीक है। तो ये मेरे सारे सारे डिव्स हैं, इनके अंदर मैं बैकग्राउंड के अंदर ये इमेज डालने वाला हूँ, ऑलराइट। तो ये हमारी बैकग्राउंड इमेज रहने वाली है। तो इसके लिए मैं अलग अलग डिव को आईडी दे के यहाँ पर बैकग्राउंड इमेज की प्रॉपर्टी नहीं सेट कर रहा हूँ। मैं क्या करूँगा कि मैं इन सभी को सिलेक्ट करूँगा एक साथ, और मैं यहाँ पर इनलाइन CSS की हेल्प से बैकग्राउंड इमेज की प्रॉपर्टी यहाँ पर डाल दूंगा। तो बैकग्राउंड इमेज और सबको यूआरएल के अंदर मुझे बस इमेज डालनी है। तो ये सारी इमेज आ रही होंगी हमारी Unsplash से। तो आप कोई भी इमेजेस यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पर Unsplash से इमेजेस यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि ये काफ़ी कूल वेबसाइट है जहाँ पर बहुत सारी इमेजेस हमको कॉपीराइट फ्री इमेजेस भी मिल जाती हैं फ्री में। तो यहाँ पर आना है आपको और आप कहीं कोई भी इमेजेस चूज़ कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ नेचर, तो मुझे यहाँ पर ये नेचर की कुछ कुछ इमेजेस दिखाई दे रही हैं, मुझे इसको सिलेक्ट करना है and then right click and then copy image address इस तरीके से and then just paste the address here. तो इस तरीके से जब हम पेस्ट करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर सभी बॉक्सेस के अंदर इमेजेस आ जाएंगी, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इन सभी बॉक्सेस के अंदर अपनी इमेजेस को डाल देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपने सारे बॉक्सेस के अंदर इमेजेस डाल दिए हैं और जहाँ पर ये हमारे डिव्स क्लोज हो रहे हैं, जैसे कि ये डिव यहाँ पर क्लोज हो रहे हैं, तो मैंने इन डिव्स के अंदर टेक्स्ट भी लिख दिया जो हमें दिख रहा है। तो ये वाली मेरी वाटरफॉल्स की इमेज है, ये वाली मेरी हिल्स की इमेज है एंड सो ऑन। तो यहाँ पर अगर अभी हम देखेंगे इसे कैसा दिख रहा है, तो इसके लिए हम करते हैं ओपन विद लाइव सर्वर। तो फिलहाल ये कुछ ऐसा दिख रहा है। हमारे पास काफ़ी सारी इमेजेस हैं, लेकिन वो इमेजेस एक अजीब तरीके से दिखाई दे रही है हमें। तो अब हम इसे स्टाइल कर रहे हैं। ऑलराइट, तो HTML के अंदर इतना ही था। मूव करते हैं अपनी CSS के अंदर और यहाँ पर सबसे पहले हम अपने रीसेट्स डाल रहे होंगे। तो मार्जिन ज़ीरो, पैडिंग ज़ीरो और बॉक्स साइजिंग को हम कर देंगे बॉर्डर बॉक्स। बहुत ही स्टैंडर्ड स्टफ है ये। इसके बाद हम अपने Font को लेके आ रहे होंगे। इसके लिए हम एक अलग Font यूज़ कर रहे होंगे which is called Bodoni Moda, ठीक है। वो कुछ इस तरीके का दिखता है, तो काफ़ी एक एलिगेंट टाइप का Font मुझे लग रहा था ये। इसको हम चूज़ करने वाले हैं। इसका रेगुलर वर्जन चूज़ करेंगे और साथ में इसका ब्लैक वर्जन चूज़ करेंगे। इसको हम देख लेते हैं, ये रहा हमारा Font. मुझे करना है इसको इंपोर्ट, कॉपी एंड then यहाँ पर सबसे ऊपर इस Font को इंपोर्ट करा लेंगे हम इस तरीके से। इसके साथ ही हम अपने Font को यहाँ पर बॉडी में सेट कर देंगे। Font फैमिली, Font फैमिली के अंदर हमें जो कॉपी पेस्ट करना है वो ये है, Bodoni Moda and then serif, इस तरीके से। इसके साथ ही हम यहाँ पर अपने Font के साइज़ को थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, 1.2 रैम। तो यूजुअली आपका बाय डिफ़ॉल्ट 1 रैम होता है, हमने इसको 1.2 रैम कर दिया, तो थोड़ा सा यूजुअल से बड़ा कर दिया हमने अपने Font को। तो अगर आप हमारे फॉन्ट्स को देखोगे तो सारे के सारे फॉन्ट्स अब चेंज हो गए हैं। इसके साथ ही हम अपने कंटेनर को स्टाइलिंग देते हैं। तो कंटेनर, इसके अंदर हम अपनी मिन हाइट सेट कर लेंगे 100 व्यू हाइट के बराबर, डिस्प्ले हो जाएगा इसका फ्लेक्स। इसके साथ ही इसके अंदर हम करेंगे justify content space evenly, align items centre. तो अभी देखते हैं कैसा दिख रहा है ये। तो हमारे पास ये लेफ्ट साइड में ये वाला पार्ट है और राइट साइड में ये वाला पार्ट है। ऑलराइट, इसके बाद हमें करना है यहाँ पर गैप ऑफ 20 पिक्सल और बैकग्राउंड हम अपना सेट कर देते हैं, जो हमारा वो ग्रीन कलर का एक कूल सा बैकग्राउंड हमें दिख रहा है विच इज़ दिस वन. तो ये एक ग्रेडियंट है, this is a linear gradient. Alright, तो इस ग्रेडियंट को मैं यहाँ पर डालता हूँ by using linear gradient. This is a function जिसके अंदर हम दो प्रॉपर्टीज पास कर रहे होंगे। सबसे पहले तो हम बताएंगे डायरेक्शन टू टू राइट साइड, उसके बाद हमारे कलर्स।
तो ये हमारे बैकग्राउंड कलर भी सेट हो गए यहाँ पर। तो अब अगर आप देखोगे तो ये हमारा लेफ्ट साइड में ये कलर है और राइट साइड में ये कलर हो रहा है, ठीक है, और टू राइट ये हमें जा रहा है। इसके बाद हम अपने लेफ्ट में साइड में जो चीज़ें हैं which is this left text, इसको भी हम कुछ विड्थ दे देते हैं और साथ में इस गैलरी वाले पार्ट को भी कुछ विड्थ दे देते हैं। तो इसके लिए मैं आऊँगा और बेसिस को मैं सेट कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हमने लेफ्ट वाले पार्ट को विच इज़ लेफ्ट टेक्स्ट, इसको हम सेट कर लेते हैं, इसका फ्लेक्स बेसिस सेट कर लेते हैं, फ्लेक्स बेसिस। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि ये फ्लेक्स बेसिस करता क्या है तो आपको एक बार हमारे फ्लेक्स की वीडियो देखनी पड़ेगी जहां पर हमने फ्लेक्स बेसिस को एक्सप्लेन किया हुआ है। मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि फ्लेक्स बेसिस की हेल्प से आप लोगों की विड्थ सेट हो रही होगी फिलहाल के लिए, बिकॉज हमारे फ्लेक्स की डायरेक्शन फिलहाल रो हो रखी है। अगर फ्लेक्स की डायरेक्शन कॉलम हो जाती है तो फ्लेक्स बेसिस की हेल्प से आप लोगों की हाइट सेट हो रही होती है। तो मैंने बता दिया कि मेरे लेफ्ट टेक्स्ट की जो विड्थ है वो थर्टी परसेंट होनी चाहिए। तो आप देखोगे लेफ्ट टेक्स्ट की विड्थ अब थर्टी परसेंट हो गई है, इस पूरे कंटेनर की थर्टी परसेंट हमारी लेफ्ट टेक्स्ट की विड्थ हो गई है। और साथ में मैं चाहता हूँ ये जो हमारा गैलरी वाला पोर्शन है इसकी विड्थ भी मैं सेट कर दूँ इसी तरीके से, डॉट गैलरी एंड देन इसका फ्लेक्स बेसिस हम सेट कर देंगे टू फिफ्टी परसेंट इस तरीके से। तो अब यहाँ पर इसकी विड्थ चेंज हो गई है और अब ये fifty percent of the container ले रहा है। अब मैं यहाँ पर हमारे लेफ्ट वाले पोर्शन को स्टाइल देने वाला हूँ। तो ये अभी फ़िलहाल एक ब्लैक कलर का हो रखा है, इसको थोड़ा सा स्टाइलिंग दे देते हैं। तो उसके लिए मैं बस कुछ कोड को कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा कुछ खतरनाक नहीं लिखा। सबसे पहले हमने हेडिंग को चूज़ किया जिसकी हमने Font साइज़ को थ्री रैम का कर दिया है, कलर वाइट कर दिया है और टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर दिया है। सिमिलरली सब हेडिंग का भी हमने कलर चेंज कर दिया है, इसका थोड़ा ऑफ वाइट कलर है, टॉप से मार्जिन मिल गया और साथ में टेक्स्ट अलाइन इसका भी सेंटर कर दिया है। तो ये इस तरीके से हमारा दिखाई दे रहा है। इसके साथ अब हम गैलरी में मूव करते हैं। तो ये जो गैलरी है ये एक्चुअली हमारा एक ग्रिड बनेगी। मैं इस गैलरी को यहाँ पर नीचे लेकर आता हूँ। ये गैलरी हमारी एक्चुअली ग्रिड बन रही होगी, जिसके लिए मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा डिस्प्ले ग्रिड, ठीक है। तो ग्रिड आप लोगों को ऑलरेडी पता होना चाहिए। इसके साथ ही हम यहाँ पर अब ये देखेंगे तो कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा बिकॉज बाय डिफ़ॉल्ट ग्रिड लिखने से कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं इसको। अब हम यहाँ पर देने वाले हैं इसको कुछ गैप, तो गैप दे देते हैं हम यहाँ पर एट पिक्सल का, जिससे कि सभी आइटम्स के बीच में यहाँ पर ऐसे हॉरिजॉन्टली गैप आ रहा है। अब यहाँ पर देखते हैं कि हमारे पास टोटल कितने रोज़ और कितने कॉलम्स हैं। अगर आप यहाँ पर गिनोगे तो हमारे पास तीन कॉलम्स हैं, पहला कॉलम ये, दूसरा कॉलम ये और तीसरा कॉलम ये। इसके साथ ही हमारे पास चार रोज़ हैं, एक रो, दो रो, तीन रो और चार रो। तो ये रोज़ एंड कॉलम्स हम बना लेते हैं यहाँ पर। तो हम डिफाइन करेंगे उसको अपने ग्रिड टेम्पलेट रोज़ और ग्रिड टेम्पलेट कॉलम्स की हेल्प से। तो हमारे पास ग्रिड टेम्पलेट कॉलम सबसे पहले डिफाइन कर लेते हैं। हमारे पास तीन कॉलम्स हैं, मैं तीनों को दे दूंगा वन एफ आर, जिससे कि वो वन वन फ्रैक्शन में इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। इसके साथ ही हम अपने ग्रिड ऑटो रोज़ को डिफाइन कर लेते हैं, ग्रिड ऑटो रोज़। तो इसका मतलब जितनी भी रोज़ यहाँ पर बन रही हैं उन सबको कुछ आप हाइट दे दो। और हम हाइट कितनी देने वाले हैं, हम यहाँ पर हाइट दे सकते हैं वन ट्वेंटी पिक्सल।
तो अगर हम एक फिक्स्ड हाइट दे देंगे इस तरीके से तो यहाँ पर इनको इस तरीके से एक फिक्स्ड हाइट मिल जाएगी। पहले इस चीज़ को बना लेते हैं, ठीक है, कि हमारा जो टेक्स्ट है वो वाइट कलर का है। इसके साथ ही जो हमारी इमेज है, फ़िलहाल आप देख रहे हैं हमारी इमेज पूरी की पूरी नहीं दिख रही है, हमारी इमेज कुछ कट रही है। वो इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने अपनी बैकग्राउंड इमेज की पोजीशन प्रॉपर्टी को सेट नहीं किया हुआ है और साथ में बैकग्राउंड इमेज की साइज़ की प्रॉपर्टी को सेट नहीं किया हुआ है। तो उसके लिए हम आएंगे अपने बॉक्सेस के अंदर। तो जितने भी बॉक्सेस हैं उनके अंदर हम प्रॉपर्टी सेट कर रहे होंगे। सबसे पहले background size cover cover define करने से हमारी जो इमेजेस हैं अब हमें पूरी की पूरी दिखाई दे रही हैं इस तरीके से। इसके साथ ही हम इनकी जो पोजीशन है वो भी सेट कर सकते हैं। तो फिलहाल हो क्या रहा है कि हमारी जो इमेजेस हैं वो कट भी रही हैं, राइट। अगर आपके पास एक ऐसी इमेज है जो कि इस डायमेंशन की नहीं है, जो एस्पेक्ट रेशियो हमने यहाँ पर दे रखा है, तो वो इमेज हमारी ओवरफ्लो कर रही होगी और कट जा रही होगी इस तरीके से, ठीक है। तो हम सेट कर सकते हैं कि शुरुआत में हमें कौन सा वाला पोर्शन दिखाना है उसका। उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं बैकग्राउंड पोजीशन, और हम यहाँ बता सकते हैं कि हमें कौन सी वाली पोजीशन दिखानी है। हम यहाँ पर चाहें तो टॉप वाली पोजीशन दिखा सकते हैं। तो जितनी भी इमेजेस हैं उन सबका टॉप पोर्शन हमें दिख रहा होगा इस तरीके से। तो यहाँ पर ये ओशन है, जैसे अगर आप देखोगे इस थर्ड इमेज को तो हमें यहाँ पर ओशन का सिर्फ सन दिखाई दे रहा है। अगर मैं यहाँ पर सेट करूँगा बॉटम तो अब आपको यहाँ पर इस इमेज के अंदर ओशन दिखाई देगा, ठीक है। और यहाँ पर वाटरफॉल के अंदर नीचे वाला पार्ट दिखाई देगा एंड बीच के अंदर आपको नीचे वाला पार्ट दिखाई देगा। शुरुआत में ऐसा करते हैं, हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे टॉप के साथ, पोजीशन टॉप, और हम ट्रांजिशन करते हुए उसको सेंटर में लेके आएंगे, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल ये ऐसा दिखाई दे रहा है। इसके साथ ही हम यहाँ पर सेट करेंगे अपने कलर को, तो कलर हम कर देंगे वाइट, जिससे कि हमारा जो वो टेक्स्ट है, ये जो टेक्स्ट दिख रहा है ये हमारा टेक्स्ट अब वाइट कलर का हो गया। और इस टेक्स्ट को अगर आपको सेंटर में लेके आना है तो उसके लिए हम इस डिव को एक फ्लैक्स बना सकते हैं। तो फ्लैक्स बना के हम बड़े ही ईजिली इस डिव को सेंटर में लेके आ सकते हैं। जो डिव के अंदर टेक्स्ट, तो display flex and then justify content center and align items center. इससे हमारा टेक्स्ट सेंटर में आ जाएगा इस तरीके से। अब मैं चाहता हूं कि ये जो मेरी इमेज है इसके ऊपर एक ओवरले आए, बेसिकली ये थोड़ा सा डार्क ब्लैक कलर का दिखाई दे। तो ब्लैक कलर का ओवरले लाने के लिए आपके पास दो तरीके होते हैं। या तो आप अपना डिव बनाओ और उस डिव को अपने बॉक्स के ऊपर चढ़ा दो और फिर उसके बाद उस डिव की विड्थ और हाइट आपने इस बॉक्स के बराबर सेट कर दिया, उसकी ट्रांसपेरेंसी आप लोग सेट कर सकते हो। लेकिन इसके अलावा क्योंकि हम यहाँ पर बैकग्राउंड के साथ काम कर रहे हैं और हम नहीं चाहते कि आम, कोई ग्रेडियंट वगैरह डालना, हम चाहते हैं कि इवनली हमारी इस पूरी की पूरी इमेज के अंदर एक ओवरले आ जाए, ठीक है। तो क्योंकि हम पूरी की पूरी इमेज के ऊपर एक ओवरले सेट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम एक जुगाड़ लगा सकते हैं which is called background blend mode. तो हम यहाँ पर ब्लेंड मोड सेट कर सकते हैं। ब्लेंड मोड कैसे काम करता है, तो उसके लिए आपको बेसिकली दो बैकग्राउंड चाहिए होते हैं। हमने एक बैकग्राउंड तो ऑलरेडी सेट कर दिया है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हमारे सारे बॉक्सेस के पास एक बैकग्राउंड इमेज है। लेकिन इसके साथ ही मैं यहाँ पर एक और बैकग्राउंड सेट करूँगा which is background colour.
ठीक है, तो मैं यहाँ पर अपना बैकग्राउंड कलर सेट कर देता हूँ फिलहाल के लिए, लेट्स से हैशटैग टू टू टू। तो अभी तो फिलहाल आप देखो कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इमेज ऊपर है, इसके नीचे हमारा वो बैकग्राउंड कलर है। अब हम क्या करने वाले हैं कि इस बैकग्राउंड कलर और उस इमेज को हम ब्लेंड करने वाले हैं आपस में। तो ब्लेंड करने के हमारे पास काफ़ी सारे तरीके होते हैं और हम यहाँ से बता सकते हैं बैकग्राउंड ब्लेंड मोड, और यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारे तरीके होते हैं। फॉर एग्जांपल मल्टीप्लाई अगर हम करें तो हमारा जो पीछे का कलर है विच इज़ 222 और इसके ऊपर जो इमेज है वो आपस में मल्टीप्लाई होके कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहे होंगे और आप देख रहे हो यहाँ पर वो ऑलरेडी डार्क हो गया है। और अगर आपको इसकी और भी बहुत सारी वैल्यूज़ को समझना है तो उसके लिए हम यहाँ पर आएंगे इंस्पेक्ट टूल के अंदर और हम सेलेक्ट करेंगे अपने किसी भी एक बॉक्स को और यहाँ पर हम अपने ब्लेंड मोड की प्रॉपर्टीज़ को चेंज करके देख सकते हैं कि और कौन-कौन सी वैल्यूज़ होती हैं। तो हमारे पास मल्टीप्लाई तो होता ही है, लेकिन मल्टीप्लाई के अलावा we have this colour property, जिससे आप देखेंगे इमेज कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है। Colour burn property and then colour dodge property नहीं actually values, darken, difference, exclusion, hard light and so on. तो इनमें से आप लोग जो आपको पसंद आ रही है आप लोग वो वाला ब्लेंड मोड यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ ये हार्ड लाइट वाला, इस तरीके से। तो हम यहाँ पर हार्ड लाइट सेट कर देंगे। तो बैकग्राउंड ब्लेंड मोड हमने हार्ड लाइट यहाँ पर सेट कर दिया है और अभी फ़िलहाल ये कुछ इस तरीके का दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हमारी इमेजेस तो अब ठीक दिख रही हैं, लेकिन हमें इनको अब अपने ग्रिड के अंदर डालना है। जैसे हमारा ये एक्चुअल ग्रिड बना हुआ था यहाँ पर, इस तरीके से अगर हमें शो करना है तो उसके लिए हम देखेंगे कि जो पहला वाला बॉक्स है विच इज़ दिस वाटरफॉल्स, ये हमारा दो रोज़ में स्पैन कर रहा है। सिमिलरली ये जो हिल्स है ये हमारा दो कॉलम्स के अंदर स्पैन कर रहा है। तो हम क्या कर सकते हैं कि अपने कोड में आके और हम सेलेक्ट कर सकते हैं कि हमारा ये कौन सा वाला बॉक्स है। तो फॉर एग्जांपल ये वाला डिव है, इसको हम कुछ आईडी दे सकते हैं या फिर एक और क्लास दे सकते हैं। लेकिन अगर आप ऐसे करना चाहो कि सपोज करो मैंने इसको आईडी दे दी एंड then box one select किया मैंने, और हम यहाँ पर आ सकते हैं और अपने बॉक्स वन को पकड़ेंगे, बॉक्स वन, और इसको हम दे सकते हैं ग्रिड कॉलम्स। उसके बाद हम बता सकते हैं स्पैन टू। तो ये बेसिकली क्या होगा कि ग्रिड कॉलम होता है हमारा, ग्रिड कॉलम स्टार्ट और ग्रिड कॉलम एंड राइट। तो ये स्टार्ट बेसिकली करेगा दो स्पैन से और ख़त्म कहाँ करेगा ये, तो बेसिकली ऑटो पे ख़त्म करेगा। तो आप लोग चाहो तो ऑटो ना भी लिखो तो उसका मतलब भी ऑटो ही होता है। तो ये बेसिकली दो कॉलम्स की जगह ले रहा होगा और अगर आपको उसको देखोगे यहाँ पर तो ये दो कॉलम्स की जगह ले रहा है इस तरीके से। अगर आपको इसको दो रोज़ की जगह देनी है तो ग्रिड रो हम यहाँ पर लिखेंगे, क्योंकि ये बॉक्स वन को हम दो रोज़ की जगह देना चाहते हैं। तो आप देख रहे हो ये वाटरफॉल्स जो है वो दो रोज़ की जगह ले रहा है। तो सेम चीज़ हम कर सकते हैं, सारे के सारे बॉक्सेस को एक्सेस किया और उनके ग्रिड रो और ग्रिड कॉलम की प्रॉपर्टी को चेंज कर दिया। लेकिन इसकी जगह हम यूज़ करने वाले एक बहुत ही कमाल की चीज़ which is called utility class. तो हम बेसिकली एक यूटिलिटी क्लास बना रहे होंगे, एक होगी हमारी रो टू। तो जिस भी एलिमेंट को ये क्लास मिलेगी उसका जो ग्रिड रो होगा वो स्पैन कर जाएगा दो में।
इस तरीके से। और एक और यूटिलिटी क्लास बनाऊंगा मैं which is called col two, और जिसके पास भी ये क्लास होगी उसका कॉलम दो में स्पैन कर जाएगा, ठीक है। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर बॉक्स वन को जैसे मैं दूंगा कॉल टू वाली क्लास, तो आप देखेंगे कि जो हमारा बॉक्स वन है अब ये दो कॉलम्स में स्पैन कर रहा है। अगर मैं इसको दूंगा रो टू वाली क्लास तो ये अपने आप दो रोज़ में स्पैन कर जाएगा। इस तरीके से हम सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इस हिल्स को देते हैं हम, हम कॉल टू, कॉल टू वाली क्लास, तो आप देखेंगे कि ये जो हिल्स है अब इस तरीके से दो कॉलम्स में स्पैन कर रहा है। तो सिमिलरली बाकी सारे एलिमेंट्स के साथ भी कर लेते हैं। तो हम देखते हैं यहाँ पर क्या क्या है। अ, हमारे पास ओशन है जिसको हम कुछ भी नहीं कर रहे, अ, रेन को हम दो रोज़ में स्पैन कर रहे होंगे और माउंटेन्स को दो कॉलम्स में स्पैन कर रहे होंगे। तो रेन वाला कौन सा है, रेन वाला ये है रो टू, और माउंटेन्स इसके नीचे वाला होना चाहिए जिसको हम दो कॉलम्स में स्पैन करा रहे होंगे, कॉल टू, इस तरीके से। तो यहाँ पर देख रहे हो हमें कोड रिपीट नहीं करना पड़ रहा, हमारा जो वो बॉक्स वन बॉक्स टू करके जो कोड था वो हमें रिपीट नहीं करना पड़ रहा, और अपने आप ही ये, अ, क्लासेस इनको सबको मिलते जा रही हैं। इसके साथ ही इस बीच वाले को मैं दूंगा कॉलम टू की क्लास, तो ये बीच वाला लास्ट वाला है तो इसको हम देंगे कॉल टू क्लास, तो ये दो कॉलम्स में स्पैन कर जाएगा। और इस तरीके से हमारा लेआउट यहाँ पर कंप्लीट है। तो ये हमारा grid layout की हेल्प से बड़े ही आसानी से बन गया है। अब जरा देखने वाले हैं वो हवर इफेक्ट। तो हवर इफेक्ट बनाने के लिए हम यूज़ कर रहे होंगे एक सूडो सिलेक्टर का विच इज़ कॉल्ड हवर। तो ये अभी तक हमने वैसे पढ़ा नहीं है और ये हम आने वाली क्लासेस के अंदर पढ़ रहे होंगे CSS के अंदर, लेकिन मुझे पहले आपको सिखाना था। तो आपको अगर सिर्फ ग्रिड सीखना था तो आप यहाँ पर बंद कर सकते हो इस वीडियो को, लेकिन अगर आपको थोड़ा और आगे सीखना है कि वो हवर इफेक्ट कैसे आ रहा था तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे इस बॉक्स के साथ हवर इफेक्ट को। तो ये बेसिकली सूडो सिलेक्टर हो रहा है जिसकी हेल्प से आप लोग इस बॉक्स की हवर स्टेट को, आ, सेलेक्ट करके स्टाइल कर सकते हो अलग तरीके से। तो मैं क्या करूँगा, इसके बैकग्राउंड कलर को चेंज कर दूंगा। तो जब आप हवर करोगे तो मैं इसके बैकग्राउंड कलर को चेंज कर दूंगा from two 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 to nine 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 इस तरीके से। तो आप देखोगे मैं जब भी हवर करूँगा तो इनका कलर इस तरीके से वाइट हो जा रहा है, ठीक है। तो इनकी हवर स्टेट इस तरीके से चेंज हो रही है। इसके साथ ही अगर आप चाहते हो कि ये जो बैकग्राउंड चेंज हो रहा है इसके अंदर एक स्मूथ ट्रांजिशन भी आए, तो इस ट्रांजिशन के लिए हम यूज़ कर सकते हैं एक ट्रांजिशन प्रॉपर्टी को, जिसको हम अगेन बाद में पढ़ रहे होंगे, लेकिन फिलहाल बस ऐसे ही समझ लेते हैं कि ट्रांजिशन प्रॉपर्टी हम इस तरीके से सेट कर सकते हैं all one second and then ease in out. तो इससे हम बता रहे हैं कि जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हवर स्टेट में चेंज हो रही है उन सभी को आप ट्रांजिशन दो, एक सेकंड के अंदर वो ट्रांजिशन होनी चाहिए। और जो ट्रांजिशन के अंदर एक कर्व है बेसिकली कि ट्रांजिशन किस स्टाइल में आनी चाहिए, तो इसे हम कहते हैं एनिमेशन कर्व, तो वो ईज इन आउट होना चाहिए। ये सब हम बाद में पढ़ रहे होंगे ट्रांजिशन के अंदर, लेकिन अगर अभी आप देखोगे इसको तो हवर करने पर ये एक स्मूथली वन सेकेंड के अंदर अपनी स्टेट को चेंज कर रहा होता है इस तरीके से। ऑलराइट, इसके साथ ही हम चाहते हैं कि हमारा जो बैकग्राउंड की पोजीशन है वो इस तरीके से टॉप ना रह के सेंटर में चेंज हो जाए तो बैकग्राउंड की पोजीशन को हम टॉप से सेंटर में चेंज कर देंगे इस तरीके से। तो जब हम हवर करेंगे तो हमारे बैकग्राउंड की पोजीशन टॉप से सेंटर जा रही है। और साथ में क्योंकि इसके पीछे की हम बैकग्राउंड कलर को चेंज कर दे रहे हैं तो ऐसा इफेक्ट आ रहा है जैसे कि यहाँ पर रात हो रखी थी एंड then हवर करते ही दिन सा हो जा रहा है, ठीक है। तो this is a cool effect. इसके साथ ही मैंने कुछ बॉक्स शेडो भी दे रखी है इसको, तो हम यहाँ पे वो बॉक्स शेडो डाल देते हैं। बॉक्स शेडो, ये बॉक्स शेडो हमारी zero from horizontal, zero from vertical and then four pixel का ब्लर एंड then colour हो जाएगा इसका वाइट। तो जो आप किसी के ऊपर भी हवर करोगे तो इस तरीके से उसके पीछे एक शेडो आ रही होगी जिसकी हेल्प से आपको यहाँ पर ये थोड़ा सा एक अलग इफेक्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा हम एक और चीज़ कर सकते हैं कि अपने कर्सर को चेंज कर सकते हैं टू पॉइंटर। तो इससे क्या होगा कि जब भी आप इसके ऊपर अपने माउस को हवर करोगे तो आपका जो माउस है वो इस तरीके से पॉइंटर में चेंज हो जाएगा, ठीक है, जिससे पता चल रहा है कि ठीक है इसके ऊपर क्लिक किया जा सकता है और आप इसके ऊपर क्लिक्स को अलग से हैंडल कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारा लेआउट रेडी है, लेकिन अभी फ़िलहाल ये रिस्पॉन्सिव नहीं है। मतलब ग्रिड जितना भी ट्राई कर सकता है उतना वो उसको रिस्पॉन्सिव बनाने का ट्राई करेगा, लेकिन अगर आप इसको देखोगे हम छोटा करते जाएंगे, छोटा करते जाएंगे तो ये लेफ्ट साइड में टेक्स्ट है, राइट साइड में जो इमेजेस हैं वो बहुत ज़्यादा स्क्विश हो जा रही हैं, ये जो कॉलम है वो बहुत पतला होते जा रहा है। तो हाँ, ये ग्रिड का यूजुअल बिहेवियर होता है, लेकिन इसको हम रिस्पॉन्सिव बनाना सीख रहे होंगे बाय यूजिंग मीडिया क्वेरीज। तो अभी फ़िलहाल ये ऐसा दिख रहा है, हम इसको चेंज करके कुछ ऐसा बना सकते हैं सो that ये फ़ोन के अंदर भी बहुत एलिगेंटली हमें दिखाई दे। लेकिन ये सब हम सीख रहे होंगे अगली वीडियो के अंदर मीडिया क्वेरीज के साथ।